Hello friends, welcome back. Friends, अगर आप b.ed कर रहे हो या फिर आगे आपको b.ed करना है तो कुछ पॉइंट्स हैं जिसे ध्यान देना आपके लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं वो कौन-कौन से पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहले पॉइंट की अगर हम बात करें तो वो है कि परसेंटेज, ठीक है। और यही सभी पॉइंट्स का हमारा मोटिव रहेगा, यानी कि पहला ही पॉइंट हमें गेन करने के लिए और भी सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। यानी कि b.ed में आपका कम से कम जो है 70 से 80, इससे कम तो आपका मार्क्स आना ही नहीं चाहिए, ठीक है। b.ed में आपका परसेंटेज अच्छा रहेगा तो आगे जो है टीचिंग में आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी, यानी कि वैकेंसी जब निकलेगी तो आपको हेल्प मिलेगी। तो b.ed में कोशिश रहे कि आपका जो है परसेंटेज काफी अच्छा बने। इसके लिए आपको क्या करना है, तो पहली बात तो ये कि आपको जो है सब्जेक्ट किस तरीके से चुनना है, ठीक है। देखिए काफी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि हमने जो है बीए किया हुआ है या फिर हमने ग्रेजुएशन में ये किया हुआ है, हमें आगे b.ed करना है, तो हम b.ed में कौन सा सब्जेक्ट जो है चुने। तो आप जानते हैं कि b.ed में जो है आपको दो सब्जेक्ट चुनना होता है, जिसमें कि आपका एक मेन सब्जेक्ट होता है और एक आपका जो सेकेंडरी सब्जेक्ट होता है। तो किस प्रकार से आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, तो देखिए इसमें जो आपका मेन सब्जेक्ट होगा, ठीक है, b.ed में ये आपका जो ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट रहेगा, आप वही सब्जेक्ट जो है b.ed में मेन सब्जेक्ट के रूप में चुने। यानी कि जिस सब्जेक्ट से आपको टीचर बनना है वही सब्जेक्ट आप मेन सब्जेक्ट के रूप में चुन सकते हैं। जैसे अगर आपने बीए किया हुआ है, बीए में मान लीजिए कि आपने जियोग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, ये सारी चीजें सब्जेक्ट ली हुई है, तो आप जो है, अ, मेन सब्जेक्ट के रूप में जियोग्राफी ले सकते हो या फिर पॉलिटिकल साइंस ले सकते हो। जो भी आपका, अ, बीए में सब्जेक्ट होगा उसी में से जो है आप अपने जो है, अ, मेन सब्जेक्ट के रूप में b.ed में लेंगे। सेकेंडरी सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो सेकेंडरी सब्जेक्ट में जो है आप कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हो जो कि आपके कॉलेज में अवेलेबल है। हर कॉलेज में सारे सब्जेक्ट अवेलेबल नहीं होते हैं, तो आपको देखना होगा कि आपके कॉलेज में जो है कौन से सब्जेक्ट अवेलेबल है, उसमें से जो है आप कोई भी सब्जेक्ट जो है सेकेंडरी सब्जेक्ट के रूप में ले सकते हैं, ठीक है। वैसे अगर आपने बीएससी किया हुआ है तो बीएससी का जो सब्जेक्ट होगा जिससे कि आप टीचर बनना चाहते हैं वो सब्जेक्ट आप मेन सब्जेक्ट के रूप में चुन लेंगे, ठीक है। सेकेंडरी सब्जेक्ट में आप कोई भी सब्जेक्ट चुन लेंगे जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। इस प्रकार से आप सब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। तो दूसरा पॉइंट ये हो गया, ठीक है। तीसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो देखिए अपने फैकल्टी से जो है रिलेशनशिप में रहें, ठीक है। फैकल्टी से अगर आप रिलेशन बना करके रहेंगे तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होगा। जैसे, जैसे मान लीजिए कि, अ, टीचर्स हो गए, ठीक है, टीचर से आप जो है संबंध अच्छा बना करके रखेंगे।
तो आपको आगे हेल्प मिलेगी। जो आपके सीनियर वगैरह हैं, ठीक है, सीनियर से भी आपको अच्छा संबंध बना करके रखना है। तो जो कॉलेज से इन, जो आपका इंटरनल मार्क्स मिलता है, इंटरनल मार्क्स में जो है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि टीचर से अगर आप रिलेशन में रहेंगे तो जैसे मान लीजिए कि आपको जो है कॉलेज में जो प्रोजेक्ट वगैरह है, ठीक है, प्रैक्टिकल वगैरह में काफ़ी अच्छे नंबर जो है आपको मिल सकते हैं। तो इन सबसे जो है आपका परसेंटेज पे जो है प्रभाव पड़ेगा, आपका परसेंटेज बढ़ेगा। वैसे ही सीनियर से अगर आप जो है रिलेशन में रहेंगे, आपका संबंध इनसे अच्छा है, ठीक है, तो इससे क्या होगा कि जैसे नोट्स वगैरह में आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है, नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा सकते हैं सीनियर, नोट्स बनवाने में हेल्प कर सकते हैं, ठीक है, प्रोजेक्ट बनाने में आपकी हेल्प हो सकती है, या फिर प्रैक्टिकल फाइल जो है बनाने में आपकी हेल्प हो सकती है। बहुत सारे सीनियर तो ऐसे होते हैं कि प्रैक्टिकल फाइल ही जो है आपको कहीं से भी जो है आपको दे देंगे, जिससे कि आपका टाइम भी बचेगा और आपको हेल्प भी मिल जाएगी, ठीक है, कि किस तरीके से आपको बनाना है, क्या करना है, तो आपको काफी ज्यादा हेल्प मिल जाती है नोट्स में भी और प्रोजेक्ट में, प्रैक्टिकल में, सब चीजों में, ठीक है। और साथ ही साथ जो है टीचिंग में भी आपको हेल्प मिल जाती है। जैसे आप जानते हैं कि टीचिंग के लिए जो है आपका इंटर्नशिप लगता है, जिसमें कि आपको किसी स्कूल में भेजा जाता है इंटर्नशिप के लिए, एक महीने के लिए पढ़ाना होता है। तो जैसे मान लीजिए आप घर से बाहर कहीं अलग शहर में जो है b.ed कर रहे हो, जहां अनजान शहर है, वहां पर आप किस स्कूल में जाओगे, कहीं पर भी स्कूल वाले आपको भेज सकते हैं। तो अगर आप सीनियर के टच में रहोगे, ठीक है, तो ये जो है पहले से ही किए हुए रहेंगे, वहां पर सबके बारे में जानते होंगे, तो आपको जो है अपने जान पहचान के स्कूल में जो है टीचिंग लगवा सकते हैं और आपका वहां से भी जो है अच्छा मार्क्स जो है आ सकता है। तो इस प्रकार से आपका परसेंटेज भी यहाँ पर बढ़ सकता है। टीचर से भी आप रिलेशन में रहेंगे तो इनसे भी जो है आपकी हेल्प मिल सकती है। तो ये सारी जो छोटे छोटे पॉइंट्स है आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। जो स्मार्ट बच्चे होते हैं वो यही सब काम करते हैं और परसेंटेज वो जो है हाई फाई उठा करके लाते हैं। तो ये सारी चीजें आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। तो ये सब चीजें करने के लिए जो है आपको चाहे जो भी करना हो, आप अपने तरीके से देख लें कि आप जो है सीनियर से कैसे टच में रह सकते हैं, किस तरीके से अपना जो है रिलेशन उनसे अच्छा बना सकते हैं, टीचर से किस प्रकार से आप जो है बना सकते हैं अपना रिलेशन, ठीक है। सभी से अगर आप अच्छे से रहोगे, अपना रिलेशन जो है उनसे अच्छा बना करके रखोगे, तो आपको जो है काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक। ऐसा नहीं कि ये सारे पॉइंट जो है मैंने आपको यूं ही बता दिया, ये सारे पॉइंट्स जो है हमने खुद जो है देखा हुआ है, ठीक है, और ये सारी चीजें देखी हुई आपको बताई जा रही है, ठीक। तो इन सभी पॉइंट्स पे जो है आप जरूर ध्यान रखना। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना और ऐसे ही नई जानकारी के लिए Annu Miss चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना। तो चलिए मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.